इंडियन पार्टनर दिनेश कार्तिक ने जो है उसको रायगा नहीं जाने दिया और जिस तरह से आकर
तो आप तो बड़ी छोटी चीज़ पूछ रहे हैं कि वो चेज मास्टर है, वो पता नहीं कौन सा मास्टर है, वो क्रिकेट नहीं खेलता, वो क्रिकेट से कोई अगली चीज़ खेलता
करेंगे जहाँ तक मर्जी जाए। विराट कोहली विराट कोहली है, विराट कोहली जिंदाबाद।
किंग का जो है वो दिनेश कार्तिक को देना हुआ, लेकिन उससे पहले जिस तरह से मैच को सेट किया था किंग कोहली ने,
बैटिंग
बॉलिंग दोनों की तरफ से अच्छी रही है, बैटिंग जो है वो पंजाब की बैटिंग को मैं अप टू the mark नहीं समझ,
वो तो क्रिकेट को ऐसे जैसे उसको पता है कि यार ये बॉल आनी कहाँ पे है,
लगाए 11 चौके लगाए, तो आज बड़ा ही मजा आया।
11 चौके लगाए।
और इसी तरह के हम जो है किंग
रबाडा पे तरस आ रहा है, जिस तरीके से उन्होंने रबाडा को अर्शदीप सिंह
ना, मतलब यार उनकी उम्र भी देखें, उनकी हरकतें देखें यार, अर्शदीप जैसे बंदे।
विराट कोहली को कब आपने इंजर्ड होते हुए देखा है? हमारे बैट्समैन इंजर्ड है
सर, उनके कोई भी इंजर्ड होते
कि भाई मैच के अंदर कोई तगड़ा प्लेयर आके खड़ा हुआ है सेंचुरी के करीब।
पर जिस तरह से आकर दिनेश कार्तिक ने फिनिश किया, 10 बॉलों पर 28 रन बनाए और जिस तरह से उसने छक्का
है, क्या आउटस्टैंडिंग गैप्स ढूंढता है वो, क्या आउटस्टैंडिंग चौके लगाता है।
सर आज मैच है RCB वर्सेस पंजाब किंग, आज आरसीबी सर नहीं पता चल रहा था जीतेगा हारेगा, मगर आरसीबी विन करके क्या कहेंगे इस वाले सर आप?
यार बिल्कुल आज पैसा वसूल मैच हुआ है, दोनों टीमों ने बड़ी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी है। कभी लग रहा था कि पंजाब किंग्स जीतेगा, कभी लग रहा था कि आरसीबी जीतेगा, लेकिन एंड पर जिस तरह से आकर दिनेश कार्तिक ने फिनिश किया, 10 बॉलों पर 28 रन बनाए और जिस तरह से उसने छक्का चौका लगाकर मैच को फिनिश किया, तो वो बड़ा ही मज़ेदार मैच देखने को मिला। और जिस तरह से दिनेश कार्तिक ने आकर फिनिश किया, तो इसका क्रेडिट जो है एंड पर फिनिश किंग का जो है वो दिनेश कार्तिक को देना हुआ, लेकिन उससे पहले जिस तरह से मैच को सेट किया था किंग कोहली ने, तो उनकी भी तारीफ करनी होगी। किंग कोहली जब भी परफॉर्म करते हैं तो उनकी टीम हार जाए ये हो ही नहीं सकता। जिस तरह आज उन्होंने 77 रन की इनिंग्स खेली, 2 छक्के लगाए, 11 चौके लगाए, तो आज बड़ा ही मज़ा आया।
11 चौके लगाए।
और इसी तरह के हम जो है किंग कोहली को देखना चाहते थे और आज किंग कोहली जो है अपने पीक पर नजर आया और हमें जो है बड़ा ही मज़ा आया उनके मैच देखने।
अच्छा सर आज मुझे बताएं आपको क्या उम्मीद लगती थी कि जो हालात पैदा हुए थे, हमें तो लग रहा था कि यार पंजाब किंग जो कि विन करेगी, मगर एकदम पासा पड़ रहा था। आगे दिनेश ने जज्बात बदल दिए, हर चीज़ बदल के रख दी उन्होंने।
ऐसा ही है सर, पहले तो हमें लग रहा था कि विराट कोहली की आज की जो आउटस्टैंडिंग इनिंग्स है वो ज़ाया होने जा रही है। जिस तरह से उन्होंने मेहनत की है तो उनकी मेहनत पर उनकी टीम जो है पानी फेरती हुई भी दिखाई दी। मैक्सवेल जो बड़ा बड़ा नाम थे, डुप्लेसिस थे, सारे ही आज फ्लॉप हो गए, लेकिन किंग कोहली की मेहनत को जो है उनके ही इंडियन पार्टनर दिनेश कार्तिक ने जो है उसको रायगा नहीं जाने दिया और जिस तरह से आकर उसने आउटस्टैंडिंग मैच को फिनिश किया है तो उसने बताया कि अभी उसके अंदर भी जान बाकी है। पिछले 2-3 साल के अंदर जिस तरह से उसने कम किया है, जिस तरह से वो मैचेस फिनिश करें और आरसीबी को मैचेस जितवा रहे हैं, तो उस बंदे की जितनी भी तारीफ की जाए उतनी कम है। और आप अब इंटर
यार मैं विराट को लेकर जितना तारीफ की जाए कम है, जिस तरह अपने इनिंग को लेकर चला यार, शुरू में अर्ली कोलैप्स आए हैं, ग्रीन आउट हुआ है, ठीक है, डुप्लेसी कप्तान आउट हुआ, लेकिन अपने कूल एंड काम रहे वाकई यार चेज मास्टर जिस तरह इनिंग को और आरसीबी को पहली फतह दिलाई है, ये आने वाली टीमों के लिए भाई खतरे की घंटी है। कोहली की फॉर्म वापस आ गई है।
आप क्या कहेंगे सर विराट कोहली के हवाले से?
सबसे पहली बात तो यह है कि मैं आईपीएल जिस तरह से लॉन्च हुआ है आउटस्टैंडिंग तरीके से साथ, मैं बात करना चाह रहा हूँ विराट कोहली, आप बात कर रहे हैं मेरे साथ विराट कोहली के बारे में। Virat Kohli is not a batsman, he is a legend यार। वो एक ऐसा प्लेयर है कि वो कहीं से भी किसी भी चीज़ को, आपने पाकिस्तान के खिलाफ देखा होगा मैच, जिस तरह उसने छक्का लगाया था हारिस रऊफ को स्टेट का मेलबर्न के ग्राउंड में। मैं कहता हूँ उस दिन के बाद मैं उस बंदे का इतना का बड़ा फ़ैन हुआ हूँ, क्योंकि मैं पहले था बाबर आजम का, नो डाउट मैं अभी भी बाबर आजम का फ़ैन हूँ, लेकिन जो विराट कोहली करता है, क्या आउटस्टैंडिंग गैप्स ढूंढता है वो, क्या आउटस्टैंडिंग चौके लगाता है। देखिए वो ग्राउंड प्लेयर है, वो छक्के नहीं लगाता नो डाउट, लेकिन वो जिस तरह से चौके लगाता है, जिस तरह से वो गैप देखता है, जिस तरह जिस मर्जी बॉल को वो जिस मर्जी तरफ लेके जाता है, यार प्लेयर कहते हैं इसको यार।
अच्छा सर, ये सर तो कह रहे हैं, आप मुझे बताइए, आप विराट कोहली के बारे में सर, चेज मास्टर के नाम से वो बहुत मशहूर है। आज भी उनकी जितने भी जिस तरह ग्रीन आए वो भी आउट हो गए, उनके कप्तान वो भी आउट हो गए, चेज मास्टर खड़े थे वहाँ पे।
विराट कोहली एक प्रॉपर क्रिकेटर, हम देखा होगा कि जिस तरह वो अपने कूल एंड काम सिचुएशन में, अब जैसे भाई बता रहे हैं कि इंडिया का जो मैच था जो उन्होंने बड़ा अच्छा चेस किया, ठीक है, लास्ट ओवर में नवाज को भी स्कोर कर दिया, वो टीम विकेट गिरते हैं, लेकिन जब तक विराट कोहली स्टे होता है, अगर 20 ओवर्स का मैच है, 50 ओवर का मैच है, और जब तक विराट कोहली गेम में है वो अपनी गेम बना के जाता है। अब देखिए ना, लास्ट 3 ओवर में उन्होंने 45 भी चेस किया पाकिस्तान के खिलाफ। वो अपने आप को प्रेशर सिचुएशन में हैंडल करना जानते हैं, जो प्रेशर में अच्छा खेलता है वही अच्छा क्रिकेटर है। विराट कोहली इसमें माहिर है। अब देखिए ना, उनकी 50 सेंचुरियाँ देखा जाए, ये एक प्लेयर के कैलिबर को डिफाइन करती हैं, जो कि विराट कोहली हैं। प्रेशर अच्छा हैंडल करते हैं तो आपके सामने ही है, अच्छे बड़े प्लेयर हैं वो।
आप क्या कहेंगे सर इस बारे?
मैं आपसे एक बात पूछूं, वैसे मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि विराट कोहली का कौन सा ऐसा बॉल है जो वो नहीं खेल सकता?
सर वो दुनिया का हर बॉल खेल सकते हैं।
तो जब वो दुनिया का हर बॉल खेल सकता है तो आप तो बड़ी छोटी चीज़ पूछ रहे हैं कि वो चेज मास्टर है। वो पता नहीं कौन सा मास्टर है, वो क्रिकेट नहीं खेलता, वो क्रिकेट से कोई अगली चीज़ खेलता है, वो कुछ अलग प्लेयर है। आपने उसको अब इसकी डाइटिंग नहीं देखी भाई, वो बंदा सिर्फ उबली हुई चीज़ खाता है, ऑयली चीज़ उसने पता नहीं कितने सालों से नहीं खाई। वो अपनी केयर करता है। मैं अपने पाकिस्तानियों की बुराई नहीं कर रहा, लेकिन हमारे पाकिस्तानी क्या कहते हैं, बर्गर खाते हैं, ये खाते हैं, वो खाते हैं। आज हर बंदा इंजर्ड है। विराट कोहली को कब आपने इंजर्ड होते हुए देखा है?
नहीं सर, उनके कोई भी इंजर्ड होता है, कोई उनके होते ही नहीं कोई।
हमारे बैट्समैन इंजर्ड है। क्यों नहीं इंजर्ड होता भाई, क्यों नहीं इंजर्ड होता? उनकी कैप्टनसी अच्छी है, उनकी कैप्टनसी अच्छी है, उनको उनके ऊपर पैसा लग रहा है।
हमारी फिटनेस का मसला ना।
हमारे पाकिस्तानी बोर्ड को भी चाहिए कि यार हम पाकिस्तान के ऊपर बोर्ड के ऊपर पैसा लगाएं, पाकिस्तान के लड़कों को पैसा लगाएं।
और भाई इधर 6-6 महीने, इधर 6-6 महीने तनख्वाहें नहीं मिलती, उन्होंने कहाँ पैसे लगाने हैं पीसीबी ने।
खैर मैं तनख्वाहें तो मिलती है, वो तो हॉकी की टीम को नहीं थी मिली, वो एक अलग बात है।
नहीं, वो मैं बताता हूँ सर, मैं इसमें अब बाद में बात करूंगा सर। फिटनेस का भी तो मसला, हमारे बैट्समैन बॉलिंग फिटनेस का बहुत मशहूर है,
मैं फिलहाल आपको विराट कोहली की बात कर रहे हो तो मैं कह रहा हूँ कि यार जो आप सवाल कर रहे हो ना, ये सवाल तो बनता ही नहीं है कि वो बंदा चेज मास्टर है। वो चेज मास्टर नहीं है, वो चेज मास्टर नहीं है, वो कुछ अलग तरीके का मास्टर है।
भाई बहुत बड़ा फैन है ये विराट कोहली का, डाई हार्ड फैन है मुझे लगता
मतलब वो इससे।
वो क्रिकेट खेलते नहीं भाई, वो क्रिकेट तो खेलते नहीं है, वो तो क्रिकेट को ऐसे जैसे उसको पता है कि यार ये बॉल आनी कहाँ पे है, और उसने क्या, आप मुझे ये बताएं जिस बॉल पे वो आउट होता है, किसी भी बॉल पे आप देख लो आउट होता है, वो नाजायज बॉल होती है, या वो बॉल बहुत आउटस्टैंडिंग पड़ जाता है, या उसके अपने बल्ले से लग के विकेट को आप जितने मर्जी उसके आउट देख लें, या उसको नसीम ने आउट किया या आमिर ने।
अच्छा,
हाँ आमिर को उसने कहा था कि मेरा सबसे अच्छा जो बॉलर है वो आमिर ने उसको कई दफ़ा आउट किया, डिसमिसल किया, लेकिन जो विराट कोहली बैट्समैन है ना, उसके बारे में आपके ये सवाल बनते नहीं है भाई। वो क्रिकेट नहीं खेलता भाई, वो कुछ और खेलता है।
अच्छा, आप क्या कहेंगे लास्ट में?
है। बिल्कुल यार भाई की बात मैं एग्री करता हूँ, टेक्निकली बड़ा स्ट्रॉन्ग प्लेयर है, ठीक है, माइंडली सेट बड़ा अच्छा उसका है, अच्छा एथलीट है यार वो। तो बाकी ये है कि नेक शुभकामनाएं उनके लिए, बस यही कहूँगा।
ओके, पंजाब किंग सर आज आरसीबी विन कर गया, विराट कोहली 77 कर गए, क्या कहेंगे सर आज?
यार विराट कोहली को क्रेडिट देने से पहले ना दिनेश कार्तिक को क्रेडिट दें कि वो आउट ऑफ सिलेबस आए हैं और उन्होंने जिस तरह का परफॉर्म किया है, मतलब देखें 10 बालों के ऊपर 28 रन बनाना, मतलब यार उनकी उम्र भी देखें, उनकी हरकतें देखें यार, अर्शदीप जैसे बंदे को वो आके लगा रहे हैं। मतलब मैं ये कहता हूँ कि अर्शदीप बहुत अच्छा बॉलर है, लेकिन यहाँ पे अर्शदीप को क्रिटिसाइज करने के बजाय ना आप दिनेश कार्तिक को क्रेडिट दे दे कि उसने वो जो मतलब क्या कहाँ से छीनते हैं, चबड़े में से छीन के उसने मैच निकाला है।
जबड़े मुंह में से निकाल के मैच वो जीत गए हैं।
हाँ, उन्होंने मतलब RCB ने मतलब मैच जो है वो पंजाब के मुंह से निकाला है।
अच्छा सर, आप जिस तरह बात करेंगे सर विराट कोहली के हवाले से, विराट कोहली 77 कर गया। अगर बात करें सर, उन्होंने चेज मार दिया, उन्होंने कैमरों भी आउट हो गया, फिर उसके बाद उनके कप्तान भी आउट हो, मैक्सवेल भी आउट हो, मगर वो चेजर मास्टर जो खड़े रहे और इतना इतना यार नीचे देख लिया करो उस्ताद जी, तुसी अग्गे
<laughs> और तू तो चल,
हेलो तबाही होने लगी सी साडी
ਸਾਡੀ ਦੁਕਾਨ ਖੁੱਲ ਚੱਲੀ ਸੀ।
हाँ
ਉਹ ਚੱਲ ਉਰੇ ਕਰ, मैं सवाल तो कर देना ना अपना।
और कितने मैं हाँ मैं करता।
हाँ तो यार देखें, जिस तरह आपने बात की कि मतलब मैक्सवेल आउट हो गए थे, फाफ डुप्लेसिस आउट हो गए, सैम करन क्लासन तक आउट हो गए थे, तो विराट कोहली देखे क्रीज के ऊपर खड़े थे। यार विराट कोहली का यही क्रेडिट है ना कि अगर वो खड़े हैं तो उन्होंने मैच जितवा देना, ठीक है। हाँ मतलब अनफॉर्चुनेटली वो आउट हो गए और एक दफ़ा हमें लगा कि मतलब RCB के हाथ से मैच निकल गया, ठीक है, लेकिन फिर वही बात उसी की दिनेश कार्तिक की, यार जिस तरह उसने फिनिश किया है ना, तो क्रेडिट मैं उसी को ज़्यादा दूंगा विराट कोहली की जगह पे।
सर आज अगर बॉलिंग की बात करेंगे, सिराज के हवाले से 2 विकेटें लेंगे, मैक्सवेल के हवाले से 2 विकेटें लेंगे, सर बॉलिंग के हवाले से आज बॉलिंग में उनकी अटैकिंग रही, आज क्रिकेट की उनकी बैटिंग में अटैकिंग, क्या कहेंगे सर दोनों को अगर देखें, दोनों उनको बड़ी अच्छी रही है बॉलिंग बैटिंग।
बॉलिंग दोनों की तरफ से अच्छी रही है, बैटिंग जो है वो पंजाब की बैटिंग को मैं अप टू the mark नहीं समझता। मतलब शिखर धवन ने 45 रन किए, उसके अलावा किसी ने भी नहीं किए, ठीक है। मतलब अगर आके आपने 30-35 करने हैं या 20 करने हैं, 23 करने हैं, तो उसका तो फायदा नहीं है ना। मतलब IPL है, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि 200 प्लस रन जो हैं वो होने चाहिए, ठीक है। 100 प्लस एक्सपेक्ट करते हैं, तो मैं नहीं समझता कि 178 जो टारगेट उन्होंने दिया था, मेरे ख्याल वो इतना कोई चेजेबल मुश्किल होना था, लेकिन RCB ने मुश्किल बना दिया यार, क्या कह सकते हैं, ये भी क्रेडिट उन्हीं को जाता है।
ओके सर, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम, ठीक ठाक।
अच्छा सर, बात करेंगे आज जिस RCB versus king, आप पंजाब किंग का मैच है, तो आप जिस तरह आज विराट कोहली ने अपना परफॉर्म किया सर, वो जिस तरह चेज मास्टर से उनका नाम मशहूर है, आज भी उन्होंने वही काम किया, टीम में सारे 4 आउट हो गए मगर वो एंड तक अपनी टीम को लेके, क्या कहेंगे सर विराट कोहली के हवाले से?
सर बात की जाए अगर RCB की, हर बंदा पहले मैच से ट्रोल कर रहा था कि RCB ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया और RCB अच्छा नहीं खेल सकती। ओवरऑल अगर मैं बात करूं आज के मैच की, मोहम्मद सिराज ने आते साथ 2 विकेटें ली, मैक्सवेल ने 2 विकेटें ली हैं और विराट कोहली जब आए हैं तो पता लगा कि भाई मैच के अंदर कोई तगड़ा प्लेयर आके खड़ा हुआ है, सेंचुरी के करीब स्कोर, भाईजान इतना बड़ा स्कोर वन साइडेड खड़े होके एक बंदे ने मारा है, तो जाहिर बात है कि जो सीनियर होता है उसको ये पता होता है कि मैंने इस तरीके से परफॉर्म करके जाना है। और पंजाब किंग की हवाएं टाइट होगी, मुझे रबाडा पे तरस आ रहा है, जिस तरीके से उन्होंने रबाडा को, अर्शदीप सिंह को, उन्होंने उनके ऐसे पिद्दी लगाई है जैसे मुझे लग रहा है कोई सिंगल विकेट हो रही है मोहल्ले के अंदर। तो विराट कोहली सामने खड़े हैं और हर दफ़ा ऐसे नहीं होता कि विराट कोहली जो है वो परफॉर्मेंस अच्छी ना दे पाए और पहले मैच की वजह से कह रहे थे कि अच्छी परफॉर्म नहीं देगा, अच्छी परफॉर्मेंस नहीं देगा, तो जाहिर बात है जब उनने अच्छी परफॉर्मेंस अच्छी दी है चौके छक्के बारिशें की हैं, तो लोगों को पता लग गया कि भाईजान। पर मैक्सवेल का मुझे दुख हुआ है, आज इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पाए, 3 स्कोर पे ही आउट हो गया। पर विराट कोहली ने बताया जितना मर्जी बड़ा प्लेयर हो, जितना मर्जी महंगा प्लेयर हो, विराट कोहली सबसे अच्छा परफॉर्म करके दिखाते हैं।
अच्छा, आज सर मुझे बताया दूसरा मैच हुआ है, अगर RCB का दूसरा मैच है, आज RCB win कर गया है।
जी सर।
सर मुझे बताया, हम पहले मैचेस में बड़े लोगों ने ट्रोल किया विराट कोहली। विराट कोहली 2 माह बाद अपनी टीम में आपके खेलना शुरू हुए, तो थोड़ा टाइम तो लगता है आपको उस फॉर्म में आने में। विराट कोहली अगले मैच में आप देख लो अपनी फॉर्म में आए। आज उन्होंने बताया कि जो किंग है, जो किंग एक ही है जिसका नाम विराट कोहली, आज उन्होंने साबित करवाया कि यार किंग एक ही है।
ज़ाहिरी बात है वो चीज़ ये साबित करेंगे, क्योंकि विराट कोहली की सर पे ही RCB को सारी दुनिया सपोर्ट कर रही है। 16 साल से जब से IPL start हुआ है ना जीतना, और ज़ाहिरी बात है कि सारे 5-5 6-6 दफ़ा टाइटल नाम कर चुके हैं सारे बड़े प्लेयर, MS Dhoni, Rohit Sharma 5-5 दफ़ा जीत चुके हैं, विराट कोहली एक दफ़ा भी नहीं जीते, तो ज़ाहिर बात है दुख तो होता है कि नहीं जीते। तो हम इस दफ़ा ज़रूर सपोर्ट करेंगे कि RCB ही जीते, RCB ही कप अपने नाम।
मतलब लोगों आपको कहने का लोग इसकी इतनी फैन हो सिर्फ विराट कोहली की वजह से, RCB की जो फैन फॉलोइंग सिर्फ विराट कोहली, लोग सिर्फ विराट कोहली को देखते, RCB को नहीं देखते।
ज़ाहिर बात है विराट कोहली की वैसे ही देख रहे हैं, वैसे RCB में बड़े प्लेयर हैं, मैक्सवेल जैसे काफ़ी बड़े नाम हैं।
सर हम तो विराट कोहली को जिन्होंने
हम तो भाई विराट कोहली की सपोर्ट करेंगे जहाँ तक मर्जी जाए, विराट कोहली विराट कोहली हैं, विराट कोहली जिंदाबाद।
ओके, बहुत शुक्रिया।
Thank you.